Welcome है आप सभी का आज की इस वीडियो में। बात करने वाले हैं कुछ ज़रूरी cryptocurrency news और अपडेट्स के बारे में। सबसे पहली अपडेट यहाँ पे अगर हम कवर करें तो वो है I recommend all people to diversify but I am all in BNB bitcoin Binance CEO. तो Binance के जो सीईओ हैं वो यहाँ पे एडवाइस करते हैं सभी को डाइवर्सिफाई करने के लिए, ठीक है। अगर आप देखेंगे Binance billionaire CEO Changpeng Zhao during an ask me anything session on Reddit, तो एक आस्क मी एनीथिंग सेशन हुआ है रेडिट के ऊपर, बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं सीजी से, और Binance सीजी ने यहाँ पे अगर आप देखेंगे इन्वेस्टमेंट को लेके पूछा हुआ है, investment wise I am not a good example, I don't diversify. तो यहाँ पे Binance के जो सीजी हैं यहाँ पे उन्होंने डाइवर्सिफाई नहीं किया है। और Zhao said that while he recommend most people to diversify investment, बिल्कुल डाइवर्सिफाई करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन इनका इन्वेस्टमेंट सिर्फ सारा का सब आप देखेंगे तो Binance के अंदर इनका सारा इन्वेस्टमेंट BNB coin और बिटकॉइन के अंदर है, ठीक है। My personal assets are simple, I am all in crypto, BNB and BTC। तो BNB और बिटकॉइन ही जो है यहाँ पे है Binance सीजी के पास, और I use my Binance card everywhere I go. तो ये अपना Binance कार्ड यूज़ कर, जहाँ भी सीजी जो है अगर कहीं जाते हैं तो वो अपना कार्ड यूज़ करते हैं। और everything I do I do it through Binance, तो Binance के थ्रू करते हैं जो कुछ भी करते हैं। और यहाँ पे अपनी इन्वेस्टमेंट को लेके चीज़ें क्लियर कर दी कि BNB और BTC में ही उनका इन्वेस्टमेंट। तो आज है बिटकॉइन पिज़्ज़ा डे, आज बिटकॉइन पिज़्ज़ा डे सेलिब्रेट किया गया। और why is May twenty twenty two celebrated as bitcoin pizza day. तो बिटकॉइन पिज़्ज़ा डे के रूप में क्यों सेलिब्रेट किया जाता है आपको पता चल गया होगा कि यहाँ पे टेन थाउजेंड बिटकॉइन से जो है ए कपल ऑफ पिज़्ज़ा ख़रीदे गए थे, और ये इन्होंने ख़रीदे थे पिज़्ज़ा, आप देख सकते हो यहाँ पे पिज़्ज़ा भी हैं। और इसका अपडेट हमने टेलीग्राम पे भी कर दिया, तो टेलीग्राम को अपने ज्वाइन नहीं किया तो लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन ज़रूर कर लेना। तो इन्होंने टेन थाउजेंड बिटकॉइन के पहली बार ट्वेंटी मई ट्वेंटी टू मई को टू थाउजेंड टेन के अंदर बारह साल पहले बिटकॉइन से दस हज़ार बिटकॉइन से, जो इनका नाम है लेजलो अगर आप देखेंगे, और इन्होंने यहाँ पे बिटकॉइन खरीदे थे, यहाँ पे पिज़्ज़ा खरीदे थे बिटकॉइन से, वो भी टेन थाउजेंड बिटकॉइन से, और आज ten thousand bitcoin are worth over two ninety one million today. इतना बिटकॉइन नीचे है, फिर भी अगर आप देखें मिलियंस में बात चली जाती है, और आने वाले टाइम में बिलियंस में पहुंच जाएगी। तो टेन थाउजेंड बिटकॉइन अगर आप देखेंगे कहाँ बात होती, मिलियंस में आज पहुँच गई होती। और इसीलिए 22 मई को बिटकॉइन पिज़्ज़ा डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है। तो बिटकॉइन पिज़्ज़ा डे को लेके यहाँ पे Binance के जो सीजी हैं वो भी काफ़ी एक्साइटेड दिखे हमको। एक दिन पहले बिटकॉइन अगर आप देखेंगे पिज़्ज़ा की डिलीवरी करते हुए भी यहाँ पे दिख रहे हैं हमको, और ये चीज़ें हमको देखने को मिल गई थी। Binance सीजी ने खुद यहाँ पे ट्वीट किया था कि उनकी नई जॉब लगी है और यहाँ पे उन्होंने एक न्यू जॉब का जो है टाइटल भी दिया था। तो अगर आप देखेंगे Binance CEO makes delivers pizza in Cannes to mark bitcoin pizza day. तो ये कुछ पिज़्ज़ा डे से पहले की कुछ पिज़्ज़ा डे के ऊपर Binance सीजी जो करते हुए दिख रहे हैं, आप देख सकते हो। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है ब्राज़ीलियन क्रिप्टो एक्सचेंज की तरफ से, और Brazilian crypto exchange to spend one lakh twenty seven thousand dollar to fully refund UST holders. तो यहाँ पे पूरा Refund करने के लिए अपने ब्राजी ब्राज़ीलियन ये क्रिप्टो एक्सचेंज है, जितने भी यूएसटी होल्डर्स हैं उनको फुल्ली Refund करने के लिए यहाँ पे स्पेंड करने वाला है one lakh twenty seven thousand dollars. और जो अगर आप देखेंगे its user who suffered losses on Terra UST UST holdings, जो यूएसटी से लॉस के अंदर आए हैं, और ये जो एक्सचेंज है यहाँ पे पूरा पूरा अगर आप देखेंगे will only refund users who bought UST before the stable coin lost its peg one dollar peg. तो बिल्कुल यहाँ पे अगर जिन्होंने वन डॉलर के ऊपर यूएसटी को ख़रीदा था पहले से ही, उन सभी को यहाँ पर Refund कर रही है ये ब्राज़ीलियन क्रिप्टो एक्सचेंज। और कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा अपडेट है इस एक्सचेंज की तरफ से। नॉक्स बिटकॉइन जो ये एक्सचेंज है ये यहाँ पे आ, पूरी तरह Refund कर रही है यूएसटी होल्डर्स। तो कॉइन बेस की तरफ से एक लिस्ट है, अगर आप देखेंगे कॉइन बेस की तरफ से एक लिस्ट है top recommended ten top recommended coins की अगर आप देखेंगे यहाँ पे, और इस लिस्ट के अंदर सबसे बड़ा अगर आप देखेंगे जो किंग है crypto market का, तो analyst as Coinbase exclude bitcoin from top ten recommended coins. तो यहाँ पे बिटकॉइन को इस लिस्ट से बाहर कर दिया। Bitcoin analyst Sam pointed out that crypto exchange Coinbase excluded bitcoin, the world biggest crypto, from its list of top ten recommended coins. तो यहाँ पे टॉप टेन रिकमेंड कॉइन किए हैं। अगर आप देखेंगे इस लिस्ट के अंदर सबसे पहले नंबर पे इथीरियम को ज़रूर रखा गया है, सेकंड पे सोलाना है, थर्ड पे अवलॉन्च है, फोर्थ पे पॉलीगॉन मैटिक को रखा है। अगर आप देखें यहाँ पे फाइव पे अगर आप देखेंगे कॉस्मोस को भी रखा है, सिक्स पे डिसेंट्रलैंड को, सेवन पे एक्सी इन्फिनिटी, एट पे गाला, नाइन पे लूपरिंग है और टेन पे स्पेल टोकन है। ये टेन कॉइन्स जो हैं लिस्ट के अंदर रखे हैं, रिकमेंडेड कॉइन्स, लेकिन बिटकॉइन को इस लिस्ट में डाला ही नहीं है। अगर आप देखेंगे बिटकॉइन इस लिस्ट में है ही नहीं, जो Crypto Market का किंग है। और ये कॉइनबेस की तरफ से टॉप टेन रिकमेंडेड कॉइन्स की लिस्ट है। आप इस लिस्ट के बारे में क्या कहना चाहेंगे? बिटकॉइन को जगह देनी चाहिए थी या नहीं देनी चाहिए थी? जगह तो नहीं मिली है, अगर आप देखेंगे तो जगह देनी चाहिए थी। आपके क्या व्यूज़ हैं इस लिस्ट को लेके, आप क्या सोचते हो, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो Coinswitch की तरफ से है। Coinswitch अगर आप देखें, crypto regulations will bring peace and more certainty in India. Coinswitch Kuber CEO Ashish Singhal ने ये चीज़ें कही हैं, has called for regulations in in the Indian crypto sector. तो रेगुलेशंस की मांग की है, रेगुलेशंस को जल्दी से जल्दी लाया जाए और saying it will bring peace and more certainty. Singhal तो यहाँ पे सिंघल ने ये चीज़ें कही हैं, आशीष सिंघल। और user don't know what will happen there with their holdings, is government going to ban, not ban, how is going to be regulated. और he added that India should develop a set of crypto laws. तो with the right regulation we can get clarity. तो यहाँ पे भी बहुत सारी चीज़ें हैं इंडिया के अंदर जो हो रही हैं, जीएसटी में भी लाना लाया जा रहा है क्रिप्टो को अगर आप देखेंगे तो। देखते हैं अब क्या चीज़ें होती हैं और रेगुलेशंस की जो मांग है यहाँ पे की है Coinswitch Kuber के सीईओ ने। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वो है हाइपर डाओ की तरफ से। एच डाओ भी आप इसको बोल सकते हो। H DAO rolling out new burning mechanism to burn 50% of it tokens. तो एक नया बर्निंग मैकेनिज्म यहाँ पे रोल आउट किया है जिसकी वजह से fifty percent of it token जो है बर्न होने वाले हैं। और अगर आप देखेंगे तो foundation of Hyper DAO has announce that it is rolling out a new burning mechanism to reduce the number of H DAO tokens from 10 billion to 5 billion. तो 10 बिलियन सप्लाई और 5 बिलियन होने वाली है। और the mechanism aims to introduce scarcity of the tokens to the market and increase the value of H DAO. तो बिल्कुल बर्निंग होगी तो एच डाओ की वैल्यू भी इंक्रीज हो सकती है। करंटली हाइपर डाओ इस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है zero point zero zero four one. अगर आप देखें the transaction fees from the burns will be used as H DAO monthly income. तो एच डाओ की मंथली इनकम के लिए यूज़ किया जाएगा ट्रांजैक्शन फीस को। तो ये है बर्निंग को लेके एक सबसे बड़ा अपडेट हाइपर डाओ की 50% टोकन्स यहाँ पे बर्न मैकेनिज्म के ज़रिए बर्न करने की जो है तैयारी है। तो नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो shiba inu के बर्न पोर्टल से देख लेते हैं कितने यहाँ पे टोकन्स जो हैं बर्न हो चुके हैं, वो भी देखना बहुत ज़रूरी है। तो बिल्कुल इस टाइम पे अगर आप देखेंगे shiba inu का बर्न पोर्टल कहीं ना कहीं थोड़ा सा नेटवर्क अगर आप देखेंगे यहाँ पे थोड़ा सा स्लो हो रखा है, एक जो एरर है वो हमको देखने को मिल रहा है shiba inu के बर्न पोर्टल में। लेकिन यहाँ पे 50 बिलियन जो नंबर है वो यहाँ पे टच हो चुका है। तो बिल्कुल shiba inu ने अपने बर्न पोर्टल से एक बहुत बड़ा माइलस्टोन बना लिया है। पूरा एक महीना यहाँ पे हो चुका है। अगर आप देखेंगे 22 अप्रैल 23 अप्रैल के समथिंग जो है बर्न पोर्टल लॉन्च हुआ था। एक महीने के अंदर 50 बिलियन 50 बिलियन जो है shiba inu की सप्लाई रिड्यूस कर दी इस बर्न पोर्टल ने, और 50 billion Shiba Inu burn since burn portal launch in less than a month. तो पूरा पूरा एक मंथ के अंदर 50 बिलियन 50 बिलियन का हमको नंबर देखने को मिला है और एक बड़ा माइलस्टोन यहाँ पे बनाया है एक महीने के अंदर सबसे ज़्यादा बर्निंग का अभी तक। और ये भी देखना ज़रूरी है अब नेक्स्ट मंथ सेकंड मंथ के अंदर कितनी बर्निंग करता है, क्या 50 बिलियन से कम करेगा या ज़्यादा करेगा। ज़्यादा करेगा तो एक अच्छा सिग्नल रहेगा और इतनी होगी तो भी ठीक है, लेकिन अगर इससे कम होगी तो फिर थोड़ा सा यहाँ पे आप कह सकते हैं डिपेंड करता है कि हर महीने यहाँ पे बर्निंग इंक्रीज़ होती है तो एक अच्छी सप्लाई हम पाँच छः महीने के अंदर बर्न पोर्टल से एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि रिड्यूस हो सकती है। और आपको क्या लगता है 50 बिलियन सेकेंड मंथ के अंदर कितना बर्न हो सकते हैं, आपके क्या व्यूज़ हैं, आप कमेंट करके ज़रूर बताना। तो लास्ट एंड फाइनल अपडेट की बात करें तो वो है baby dogecoin को लेके। और baby dogecoin को लेके एक बर्निंग आप देखेंगे लास्ट 24 आवर के अंदर इतने टोकन्स यहाँ पे लास्ट 24 आवर के अंदर बर्न हुए हैं। और बहुत बड़ा क्वेश्चन ये भी है कि baby dogecoin की सप्लाई अगर आप देखेंगे तो क्वाड्रिलियंस में सप्लाई है, बिल्कुल क्वाड्रिलियंस में सप्लाई है baby dogecoin की, लेकिन ट्रिलियंस में बर्निंग हो रही है। लास्ट 24 आवर में 71 का नंबर देखने को मिल रहा है और इतने टोकन्स अभी तक बर्न हो चुके हैं अगर आप देखेंगे। और यहाँ पे आप जो है इस अगर हम देखें यहाँ तो यहाँ पे लास्ट वन आवर की भी हर वन आवर में कितने बर्न हो रहे हैं, वन ट्रिलियन, इसके अलावा six hundred five six hundred fifty six million billion, ये नंबर भी हमको देखने को मिल रहे हैं। और आप बर्निंग यहाँ पे कैलकुलेट भी कर सकते हैं, देख भी सकते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पे क्रिप्ट अगर आप देखेंगे baby Dogecoin is a meme cryptocurrency design to be a deflationary and more scarce time over. तो यहाँ पे लास्ट ट्वेंटी फोर आवर में कितने बर्न हुए आप सब डेटा चेक कर सकते हैं। और फोर्टी फाइव परसेंट बर्न हो चुका है सप्लाई का हिस्सा, ठीक है, वो पूरा बर्न हो चुका है फोर्टी फाइव परसेंट। और यहाँ पे टोटल आपको अगर आप देखेंगे यहाँ पे इतनी सप्लाई टोटल जो है यहाँ पे बर्न हो चुकी है। पास्ट वन आवर के अंदर इतने टोकन्स बर्न हुए हैं, पास्ट वन डे के अंदर इतने बर्न हुए हैं। सर्कुलेटिंग सप्लाई आप देखेंगे तो इतनी है। टोटल सप्लाई 420 20 क्वाड्रिलियन की है, आपको पता है बहुत बड़ी सप्लाई है। तो ये कुछ बर्निंग का डेटा निकल के आ रहा है लास्ट 24 आवर में बेबी डॉज कॉइन का। तो आपके क्या व्यूज़ हैं इन सभी अपडेट्स को लेके, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आगे जो अपडेट रहेंगे आपके साथ शेयर करते रहेंगे। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।